हेलो दोस्तों, आज का video बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आज इस video में हम बात करेंगे टाटा पावर के बारे में। आज टाटा पावर के शेयर प्राइस पे बहुत अच्छा बेहतरीन आज ग्रोथ देखने को मिला था। तो तेज़ी के पीछे कारण क्या है और क्या कल भी तेज़ी बने रहेगी, सारा चीज़ें जानेंगे, टेक्निकल चार्ट को देखेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, video को लाइक कर दीजिए, आपका भाई आपके लिए ऐसी video लाते रहेगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल्स में इस स्टॉक के बारे में। दोस्तों आज टाटा पावर का शेयर प्राइस एक सौ तीन रुपये और पचहत्तर पैसे में ओपन हुआ था और उसके बाद यहाँ पे एक सौ तीन रुपये बीस पैसे तक का लो देखने को मिला था और हाई बनाया था एक सौ दस रुपये पचास पैसे का और एक सौ दस रुपये चालीस पैसे पे मार्केट क्लोज हुआ था और यहाँ पे seven point five zero percent का ग्रोथ हमें देखने को मिला था। दोस्तों जिसने मेरा हर video देखा होगा वो, वो ज़रूर जानता होगा, मैंने आपको पहले ही video में बता दिया था, इससे पहले जो video बनाया था उसमें कि टाटा पावर में तेज़ी आने वाली है और आज तेज़ी भी आई है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों और भी डिटेल्स देखते हैं। देखिए दोस्तों इस स्टॉक का रिज़ल्ट आ रहा है 12 मई 2021 को। इस वजह से यहाँ पे हमें जो डिलीवरी परसेंटेज बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, उससे पहले डिलीवरी परसेंटेज कम हुआ करता था, लेकिन अब इसमें अच्छा तेज़ी बनेगी, यही क्योंकि पिछले जो रिजल्ट है बहुत अच्छे आए थे, इस वजह से आगे भी अच्छा रिजल्ट आने की उम्मीद है। इस वजह से यहाँ पे तेज़ी बनते हुए नज़र आ रही है और लोग इसे भर भर के माल उठाए। देखिए दोस्तों स्टॉक बहुत अच्छा है, पिछले एक साल में दो सौ पचासी परसेंट का बेहतरीन रिटर्न दिया है और लॉन्ग टाइम पे भी बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। तो कंपनी का रिटर्न भी अच्छा है, कंपनी का सेल्स भी बढ़ रहा है, सारा चीज़ें इस वजह से यहाँ पे आगे भी ग्रोथ बनने के और अच्छे रिजल्ट आने के चांसेस है। देखिए पैंतीस हज़ार एक सौ अड़तालीस करोड़ दशमलव पैंतीस हज़ार एक सौ अड़तालीस दशमलव सात चार करोड़ का मार्केट कैप है और अर्निंग पर शेयर है तीन रुपये छप्पन पैसे और पी रेशियो है तीस रुपये इक्यानवे पैसे। पी का इंडस्ट्री का पी है चौबीस रुपये और बावन पैसे। तो यहाँ पे ये अपने इंडस्ट्री से अभी आगे निकल गया है दोस्तों। और बुक वैल्यू है यहाँ पे अड़सठ दशमलव दो छः, अड़सठ रुपये छब्बीस पैसे, फेस वैल्यू एक रुपये है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए मार्केट, मार्केट कैप देखिए, इस स्टॉक्स ने एक सौ पंद्रह रुपये और का हाई बनाया था अभी तक बावन वीक में और बहुत जल्दी इसको ब्रेक कर देगा। और यहाँ पे देखिए सत्ताईस रुपये का लो बनाया था, कंपनी का डेट है चवालीस हज़ार इकहत्तर करोड़ का और कंपनी के पास कैश है दो हज़ार चौरानवे करोड़ का।
कंपनी के पास एसेट है चौरानवे हज़ार दो सौ सत्ताईस करोड़। इस टाइप के कंपनी में एसेट हो, डेड होते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी के पास एसेट भी बहुत है और कंपनी के पास कैश भी हो, तो डेट से कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद देखिए दोस्तों, सेल्स में यहाँ पे जो हमें पिछले क्वार्टर में जो सेल्स रिपोर्ट था वो पिछले सेम क्वार्टर से तो ज़्यादा था, इस वजह से यहाँ पे हमें इस बार भी अच्छा रिजल्ट आने की उम्मीद है, क्योंकि पिछले कुछ महीनों में कंपनी ने बड़े-बड़े डील किए हैं, तो इस वजह से यहाँ पे पॉजिटिव रिजल्ट की उम्मीद जताई जा रही है। एक सौ छियासठ करोड़ नेट प्रॉफिट था लास्ट क्वार्टर में और उससे पहले सेम क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर पैंसठ दशमलव पैंसठ करोड़, तो यहाँ पे बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला है नेट प्रॉफिट में भी। अब देखिए दोस्तों, आज है 10 मई का डेटा है और इस स्टॉक ने आज अपने लास्ट वीक का जो हाई था एक सौ चार रुपये पैंसठ पैसे, उसको ब्रेक करके एक सौ नौ रुपये पंचानवे पैसे पे क्लोजिंग दिया है। और उसके अलावा इस स्टॉक ने अपने लास्ट मंथ का जो हाई था एक सौ सात रुपये पैंतीस पैसे, उसको ब्रेक करके भी यहाँ पे अच्छा क्लोजिंग दिया है। उसके अलावा दोस्तों ये स्टॉक अपने बावन वीक का जो हाई है एक सौ चौदह रुपये पचास पैसे, उसके सिर्फ चार परसेंट पीछे है, तो यहाँ पे कल हमें अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। उसके बाद दोस्तों इस स्टॉक ने बहुत अच्छा आउट परफॉर्मेंस दिया है। अगर मैं इसकी तुलना निफ्टी फिफ्टी से करता हूँ तो निफ्टी फिफ्टी ने वन वीक में 2.1 परसेंट का रिटर्न दिया है और इस स्टॉक ने 10.1 परसेंट का। निफ्टी फिफ्टी ने थ्री मंथ में 1.1 परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है, तो इस स्टॉक ने थ्री मंथ में 24.8 परसेंट का, तो इस स्टॉक ने निफ्टी फिफ्टी से भी ज़्यादा अच्छा रिटर्न दिया है। उसके बाद दोस्तों इसकी कंपेयर इन्हीं के सेक्टर निफ्टी एनर्जी से करते हैं तो निफ्टी एनर्जी ने वन वीक में दिया है 3.4 परसेंट और इस स्टॉक ने दिया है 10.1 परसेंट। निफ्टी फिफ्टी ने सॉरी निफ्टी एनर्जी ने दिया है थ्री मंथ में फाइव परसेंट, तो इस स्टॉक ने दिया है twenty four percent three month में। तो यहाँ पे अपने सेक्टर में भी आगे है ये स्टॉक। उसके अलावा दोस्तों इसमें एक सुपर ट्रेंड आज जनरेट हुआ है, तो यहाँ पे अब तेज़ी देखने को मिलेगी। और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट में जो ग्रोथ है लास्ट क्वार्टर के अपेक्षा, जैसे कि ईयर ऑन ईयर, तो यहाँ पे 28 परसेंट का ग्रोथ हमें देखने को मिला है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें बहुत अच्छा आगे भी ग्रोथ देखने को मिल सकता है। इसलिए दोस्तों 12 मई को इसका रिजल्ट आने वाला है, 12 मई तक आप होल्ड करके रखें और इसका रिजल्ट पॉजिटिव आता है तो डेफिनेटली इसमें बहुत तेज़ी देखने को मिलेगा और निगेटिव आएगा तो यहाँ पे थोड़ा सा गिरावट देखने को मिल सकता है। देखिए दोस्तों, मैं इस ये टाटा पावर के शेयर को बहुत दिन से ट्रैक कर रहा हूँ और इसमें जो है पिछले कुछ महीनों में बहुत बड़े-बड़े डील किए हैं, तो यहाँ पे पूरा उम्मीद है कि पॉजिटिव रिजल्ट आए। लेकिन दोस्तों आपको अपना दिमाग लगाना है, आपका भी research लगाना है और अपने फाइनेंशियल सलाहकार से सलाह लेकर ही इन्वेस्ट करें। मैं ये वीडियो सिर्फ और एजुकेशन पर्पस के लिए बना रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, देखिए चार्ट, देखिए चार्ट में यहाँ पे parabolic reverse stop and reverse trend लगा हुआ है, अपर सर्किट लगा हुआ है। तो यहाँ पे लगातार हमें तेज़ी के संभावना है और ये स्टॉक अपने 50 ईएमए के ऊपर है, 20 ईएमए के भी ऊपर है, 5 ईएमए के भी ऊपर है। तो यहाँ पे हमें एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अभी ये कम से कम 114 और 15 का जो लेवल है उसको तो बिल्कुल बहुत जल्दी ब्रेक कर देगा। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ आपसे फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.